हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hero HF Deluxe के बारे में। मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फाइनली दोस्तों, हीरो अपनी HF Deluxe को अब 125 सी इंजन ऑप्शन के साथ भी लॉन्च करने वाली है, जिसमें दोस्तों अब आप लोगों को पहले मुकाबले और भी ज़्यादा फीचर्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले दोस्तों, अगर हम लोग इस बाइक के लुक के बारे में बात करें तो बाइक का जो लुक है दोस्तों, ये आप लोग को जो है थोड़ा बहुत रेट्रो स्टाइलिश ही देखने को मिलेगा। फीचर्स के बारे में बात करी जाए तो उसमें दोस्तों आप लोग को फुल्ली हेलोजन का लाइटिंग सेटअप देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों आप लोग को इस बैग पे जो है एनालॉग के साथ डिजिटल मीटर कंट्रोल दिया जाएगा, जिसपे कि दोस्तों आप लोग को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह ये सभी फीचर्स देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ दोस्तों कहा जा रहा है कि इस बाइक पे जो है आप लोग को सिंगल चैनल एबीएस भी देखने को मिल सकता है, और इसके अलावा दोस्तों आप लोग को इस बाइक पे जो है साइड और यहाँ पर जो है i3S technology वगैरह ये सभी फीचर्स तो मिलेंगे ही। इंजन के बारे में बात करी जाए तो इस बाइक पे दोस्तों सेम आप लोग को एक्सट्रीम 125 आर ओ लाइन इंजन देखने को मिलेगा, जिसमें दोस्तों लगभग आप लोग को ग्यारह दशमलव चार बी एच पी के आसपास में पावर और दस दशमलव पाँच Nm तक का टॉर्क देखने को मिलेगा। जो कि ये जो बाइक है दोस्तों ये 5 स्पीड गियर बॉक्स के सेटअप के साथ आएगी, जिसमें दोस्त आप लोग को सेल्फ स्टार्ट के साथ किक स्टार्ट भी देखने को मिलेंगे। Mileage दोस्तों लगभग आप लोग को 55 से लेके 60 के बीच में दी जाएगी। वहीं पे दोस्तों अगर प्राइसिंग के बारे में बात करी जाए तो लगभग दोस्तों एक लाख बीस हज़ार रुपये के अंडर में इस बाइक का आप लोगों को On Road Pricing देखने को मिलेगा। बात करिए दोस्तों अगर लॉन्च के बारे में तो एक्सपेक्टेड जो लॉन्च डेट बताया जा रहा है ये दोस्तों लगभग जो है 2025 के मिड तक या फिर दोस्तों 2025 के एंड तक में आप लोग को देखने को मिल सकती है। बाकी आपका क्या ओपिनियन है इस HF Deluxe 125 cc को लेके नीचे कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन जरूर लिखेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।